नमस्कार दोस्तो कैसे आप लोग तो आज मैं फिर से आपके सामने computer के skill के नया वीडियो लेके आया हूँ और आज का जो content है वो bio data के उपर क्योंकि बहुत सारे दोस्त मुझे comments करते आया हूए है बहुत सारे दोस्त कमेंट्स इसलिए किया है कि sir मैं job के लिए अपलाई मुझे प्लीज एक बार एक विडियो बना के शेयर करिए जहाँ पर हम लोग easily bio data बना सकते हैं तो चलो आपके ही comment के wise में आज bio data बनाना सिखाऊंगा simple तरीके से सिखाऊंगा कोई भी चिंता करने का जरूत नहीं या पर easy तरीके से आपको सारे details दिखाऊंगा तो विडियो bio data किस तरह के से बना जाते हैं तो सबसे पहले Microsoft Office Word आपको open करना है उसके बाद आपको सबसे पहले क्या लिखना है देखे सबसे पहले उपर आजिए और bio data के काम सुलू करने से पहले page setup कर लिए page setup करना बहुत importance है इसके उपर में एक details वीडियो आपको बना के share करूंगा फि page setup ना करके आप काम कर लिए और बात में अगर पीन करने के लिए चाहेंगे तो जो आप जो पेज के उपर जो लिखेंगे वो मतलब जो text है वो text इधर उदर हो सकते है और एक page में ना आए second page में भी चला जा सकते है तो इसके लिए आपको page setup करना बहुत जूरूरी है तो 154 cm के आसपास है आप यह देखने को मिलेगा तो आप सेंटीमीटर है किसी के मतलब Microsoft Office Word में आपको इंचीज भी दिखेगा तो किस तरी किसे इसको चेंज किया जाता है वो में नेक्स वीडियो में आपके साथ डिसकासन करूंगा जब मैं page setup के उपर एक वीडियो लिक्या चाहिए और किसी जगह पर बोलागे कि हाँ लीगल पेज में होना चाहिए तो लीगल करिए नहीं तो एफोर रख दीजिए आप यह आपको सबसे पहले लिखना क्या है बायरेटा तो आप कैसे करेंगे चलो मैं आपको यह करके दिखा देता हो सबसे पहले आप लिखेंगे यह जो फॉन्ट है यहापे 20 के उपर नहीं जाना चाहिए और फॉन्ट को सिलेट करने के बाद उसके बाद टेक्स्ट फॉर्मेट में जाएगे और यहापे आपको जो फॉन्ट चूज करना है यहापे एक बार लिख लीजिए कि आप टाइम निरूमांस तो टी पेस टाइम लिखेंगे तो टाइम निरूमांस का फॉन्ट आ जाएगा उसके बाद एंटर कर देना तो इस तरह के से फॉर्मेट आपके साथ हो जाएगा और यहापे बोल्ड कर सकते है थोड़ा सा टेक्स्ट को हाइलेट करने के लिए उसके बाद एंटर करिए फिर से आपे आ कर सकते हैं उसके लिए आपको टेबिल के मतलब टेबिल ग्रेट करना होगा तो इंसेड में जाहिए उसके बाद टेबिल ओपसन में जाहिए यहाप रर एक दो तीन चार आपको यहापे चार नहीं करने का बीच और लेके जाएंगे तो यहाँ पर ड्रैग करने का optics पीश Mooा तो ड्रैग कीव कर रहे हैं अभी आपको पता चलेगा देखिए यहापे मैं क्या लिखाँगा सबसे पहले नेम तो यहापे देखिए नेम लिखने से पहले एक बार होम टैम में चले जाएगे और होम टैम में जाने के बाद आपको यहापे बोल्ड ऑप्सन जो है उसको डिए दीर कहा में देम ब्लैंक रख रहा हो आपके हिसाब से आपका नाम जो है आपका यहाप को फिल अप करना है तो उसके बात आपको नेक्स्ताम में जाना है इसको बात नेम करने है तो फिर से आपकर कोलन दे दिगिए और कीबोर्ड से सिर्फ टैबकर य sz करिए कीबू उसके बाद आपका या पे आपका जेंडर लिख सकते है तो आप जेंडर लिख सकते है उसको भी कॉलंब्स के साथ टैब मारिए उसके बाद आपको लिखना है या पे डेट आप बार्थ डेट आप बार्थ लिखिए उसके बाद फिर से नेक्सिल में जाईए और उसके बाद आपको लिखना है marital status marital status का मतलब है आपका साधी हुआ है के नहीं है आप single है के आपके साधी हो चुके है मतलब आप married है तो आपे आप लिख सकते है उसके बाद आपको यहापे लिखना है आपका religion क्या है मतलब आप हिंदु है, मुस्लिम है Christian है, इसाई है आप कौन सा religion से है आपको इस cell में लिखना है यह सारे cell जो blank रख रहा हूँ यहापे आपके data को fill up करते जाईएगा ठीक है, मैं यहापे blank इसलिए रख रहा हूँ आपको मैं format सिखा रहा हूँ और इस format को आपको इस video के अंदर में अब लोड भी कर दूँगा अगर आपको format डाउनलोड करना है, आप कर सकते है तो उसके बाद आपको यहापे लिखना है आपको next में लिखना है क्या gender के बाद आपका mobile number तो mobile number आप लिख लीजिए यहापे उसके बाद आपका email id तो यह लिखना बहुत importance है क्योंकि अभी किसी जगह पे आप काम करने के लिए apply करें तो email address बहुत importance हो जाता है उसके बाद email address के बाद आपको लिखना है आपका language known क्योंकि आप कौन सा language जानते है वो भी लिखना बहुत जोरवी है क्योंकि आपका language जितना जादा रहेंगे जादा language आपको पता है तो आपको easily job मिलने का chances रहेगा देखिए सारे चीज़ों के लिखने के बाद आप बाहर आज जाएगे उसके बाद इस cell को select करना और उसके बाद यहाँ पर देखिए इस पूरे टेबल को select करने के लिए यहाँ पर देखिए एक box जैसा format देखेगा तो अब ही देखिए दिख रहा है तो इस button के click करिए तो सारे table select हो जाएगा उसके बाद आपको जाना है layout time में layout के बाद आपको जाना कहाँ पर है उसकी बाद आपको जाना है यहाँ पर आप देख सकते है डिजाइन में चले जाएए डिजाइन के बाद आपको यहाँ पर बॉर्डर option देखेगा right side में तो इस बॉर्डर के उपर click करिए उसके बाद देखिए आपको option देखेगा no border का तो इस no border option के उपर adjustment कर दीजिए तो यहाँ पर थोड़ा सा इदर उदर adjustment भी कर सकते है तो अभी एक चीज मुझे करना है यहाँ वह क्या है यहाँ जो text मैंने लिखा हूँ उसके अंदर मुझे थोड़ा सा gap देना है थोड़ा सा space देना है क्योंकि सारे text जो है वह मतलब आसपास ही हो गया तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर gap देना है तो उसके लिए मुझे क्या करना है home time में जाना है उसके बाद यहाँ पर line spacing है इस line spacing में चाहिए उसके बाद थोड़ा सा space को बढ़ा दीजिए 1.5 रख दीजिए तब ठीक ठाक हो जाएगा अब इंटर करिए उसके बाद आपको लिखना है qualification तो यहाँ पर आपको heading में लिखना है qualification qualification लिख दीजिए इंटर कर दीजिए फिर से आपको board को up करना है क्योंकि जब कोई heading होगा तो उसको board रखिए अब इस qualification को आप और एक चीज लिख सकते है education qualification education qualification qualification लिख सकते है तो यहाँ पर education qualification के बाद आपको लिखना क्या है आपको फिर से inside में जाना है उसके बाद table में जाना है यहाँ पर में दिखा जाए तो यहाँ पर table में फिर से जाओंगा यहाँ पे 5 अलग-अलग कलम यहाँ पे ले लूँगा, मतलब सेल ले लूँगा, उसके बाद यहाँ पे 1st सेल में लिखना है, examination, examination, ठीक है, 2nd सेल में लिख लेना, board, मतलब कौन सा board से आप pass out किया है, तो आपको board भी लिखना है, उसके साथ साथ आप university भी लिख सकते है, क्योंकि अगर मान के चलिए आप college गंपिट कर चुके है, तो आपको university भी यहाँ पे लिखना है, उसके बाद यहाँ पे year of passing लिखना है, year of passing के बाद आपको percentage लिखना है, बो भी यहाँ पे डाल सकते है, ठीक है, तो सब कुछ लिखने के बाद, आप जो जो qualification है, मान के चलिए आपका secondary हुआ है, तो आप लिख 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 लिजिए secondary, उसके बाद आपको यहाँ पे blank cell छोड़ देना है, क्योंकि blank cell में छोड़ रहा हूँ, आप यहाँ फिलफ करते जाइए, आपका board का नाम क्या है, कौन से year में आप pass out कर चुके है, और आपका percentage कितना आया था, और आप कौन सा gate आपको मिला है, वो यहाँ पे डालिए, उसके बाद secondary के जो higher second, secondary, यहाँ पे लिख लिजिए, higher secondary, ठीक है, तो उसके बाद फिर से यहाँ पे cell में आप पुरा-पुरा-पुरा-पुरा-पुरा फिलाफ करते जाइए, और थार बाला आपको मान के चलिए, आप graduation किये है, तो MSC भी यहाँ पे डालिए, आप देखिए, आप जिस टेम से pass out कर चुका आप डाल सकते हैं, और अगर आप कहेंगे sir, मैं तो मतलब डिपलोमा कर चुका हूँ, इंजिनेरिंग पढ़ चुका हूँ, उसके लिए क्या है, उसके लिए इसी तरीके से format create करिए, और आपका semester है, उस semester wise यहाँ पर percentage को छोड़कर, आप semester wise सेल को बना सकते हैं, इस सारे इसको fill up करिए, उसके बाद इस सेल को select करिए, फिर से थोड़ा सा column को, थोड़ा सा place दे दीजिए, थोड़ा सा जगा बन जाएगा, इस सारे चीज़ को select करने के बाद यहाँ पर center भी कर सकते हैं, इस heading को select करिए, यहाँ पर layout option में जाना, उसके बाद यहाँ पर center कर करेंगे, तो आपको देखिए, आप यह जो align दीख रहा है, इसके बीच में जो middle में जो आपको मिलेगा, उसी से आपको center हो जाएगा, तो center कर देना, उसके बाद आपको नीचे आना है, देखिए, आपका अगर किसी भी job में experience है, मतलब मान के चलिए, किसी भी काम आप कर च चुके है, आप IT किया है, तो बो भी आपको यहाँ पर डानना पड़ेगा, तो उसके लिए आप आदस, यहाँ पर आदस, sorry, आदस, आदस qualification भी लिख सकते है, qualification, हाँ, यहाँ पर लिखिए, उसी तरीके से यहाँ पर हाइफन देखर आप आदस qualification को लिख दीजिए, उसके ब इस बिन सेल को बनाई है, उसके लिए अपको कितना सेल लगेगा, टेबल में जाईए, और एटलिस्ट आप चार सेल रखे, यहाँ पर चार सेल में इसलिए रखा हूँ, तो पहले बाला सेल में आपको सीरे नम्बर लिखना है, और उसके बाद आपको कंपानी का नाम, कंप आप इस तरीके से आप सिलेट करके यहाँ पर एड्जस्मेंट कर सकते हैं, तो इस तरीके से पहले एड्जस्मेंट कर लिजिए, उसके बाद यहाँ पर एंटी करिए, ठीक है, तो इसके बाद टैम करके आप जितने आपका एक्स्पिरेंस है, उस सेल को यहाँ पर छोड़ होगा वह आपर लिख दीजिए उसके बाद एंटर करिए उसके बाद आपको लिखना है प्लेस मतलब प्लेस का मतलब है आप कौन सा जगा से बिलोंग करते हैं आपका नियारेस्ट कोई भी अच्छा लोकेशन है तो उस लोकेशन को आप लिखिए मानके चलिए आप जहां पर प्लेसर बाहु आपबर लिखने के बाद आपको यहां पर इंसाड में जाना है shapes में जाना है, एक line draw कर लिजिए, उपर वाला सेल में signature करने के लिए, line draw रहने के बाद आपको जाना है format तो क्या होगा 60 First quality shapeTION में चाहिए Black कर दिजिए उसके बाद फिर से outline-जाई है यहां पर, दैसमें में जाई है और dotted कर दिजिए इहां पर क्या होगा एक dotted line आपको मिल जाएगा तो दिखिए पूरा-पूरा यहां पर आपके सामने पूरा के जो format court इती है वहां फोर of format को check out करी आभी finally यहाप क्या है एक picture देने के लिए box चाहिए तो इस picture देने के लिए box कहाँ पर मिलेगा insert में जाईए उसके बाद आपको यहापे shapes में जाना है उसके बाद आपको picture लेना है तो picture लेने के बाद आपको यहापे picture डानना होगा तो एक सेफ डाल दीजिए और सेफ के अंदर आपको पिक्चर डानना है तो पिक्चर आप खुदी पिक्चर लगाएंगे पिंट आउट करने के बार इसको सिलेक्ट करिए और उसके बाद सेफ फील में जाईए और सेफ आउट लाइन को ब्लैक कर दीजिए तो यह हो ग करेगा तो कितना आसान है ना तो इस तरही के से फार्मेट आप बना लीजिए और फार्मेट को सेब करके रखिए जब भी आप किसी जगह पर जाए मतलब बाया अटा समिट करेंगे जब भी किसी जगह पर आपको जाब मिनने का चांस है और कोई भी जाब के लिए आपको सेंड करने के लिए बोला गया है तो अब इस पाइड़ेटर फॉर्मेट को सेंड कर सकते हैं हाँ बहुत जगह पर आपको रिजूम भी सेंड करने के लिए बोला जाता है तो सीवी किस तरह के से है वीडियो गर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना दोस्तों के साथ भी स्यार करना बितने इक्स वीडियो में तब तक लिए अच्छे सरी अपने ख्या लखिए तन्य बाद